जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SV curious पर। आइए चर्चा करते हैं छब्बीस हज़ार तीन सौ बयासी पदों के लिए जो भर्ती आने वाली है यूपी पुलिस constable की, उसकी चर्चा करते हैं विस्तार से। क्या प्रक्रियाएँ रहती हैं, किन चरणों में भर्ती पूरी होती है, आइए चर्चा करते हैं। सबसे पहले फॉर्म सबमिशन के बारे में बात करते हैं। जैसा कि विधानसभा चुनाव जो है बीत चुका है, आपका उसका रिजल्ट जो है दस तारीख को आ चुका है और आचार संहिता भी हट गई है। ऐसे में जो है विज्ञप्ति कभी भी जारी हो सकती है और आप अपनी तैयारी को बिल्कुल फुल मोड में कर लीजिए, क्योंकि आपके पास समय नहीं है, ठीक है। और आप बिल्कुल रिटर्न की पहले तैयारी करिए, फिजिकल पे ज़्यादा जोर मत दीजिए, क्योंकि आप अपनी शारीरिक शक्ति को पहले रिटर्न में लगाइए। फिजिकल जब आपका रिटर्न हो जाएगा तो फिजिकल आप उसके बाद तैयार करिएगा, ठीक है। अब आइए बात करते हैं रिटर्न एग्जाम के बारे में। रिटर्न एग्जाम होगा दूसरे चरण में, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या होता है कि आप जो फॉर्म भरे रहते हैं शुरुआत में, फॉर्म ओरिजिनल जो है फोटो लगाए रहते हैं ओरिजिनल कागजात की, वो आपको वेरिफिकेशन में ले जाना होता है। जैसे आजात निवास हो गया आपका, हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट हो गई, और पाँच छः फ़ोटो भी ले जाने होते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। अब आइए बात करते हैं फिजिकल टेस्ट के बारे में। फिजिकल टेस्ट आपका उसमें दौड़ होती है मूलतः, ठीक। लड़कियों के लिए ढाई किलोमीटर, लड़कों के लिए पाँच किलोमीटर लगभग दौड़ होती है। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जिसे नापी कहते हैं आसान भाषा में, उसमें आपका मेल कैंडिडेट्स के लिए जो है उसमें हाइट और चेस्ट की चौड़ाई और फुलाव ज़रूरी होता है। और मे, मेल की बात तो ये हो गई, फीमेल कैंडिडेट्स की बात कर लें तो उसके लिए आपकी बस लंबाई और वज़न जो है मेन रूप से मायने रखता है। आइए बात करते हैं age limit के बारे में। age limit की बात करें मेल कैंडिडेट के लिए तो जनरल के लिए आपका 18 से 22 साल एज है और उनके लिए छूट कोई नहीं है। ई डब्ल्यू एस के लिए तीन साल की छूट है और छूट को लेकर कि उनकी मैक्सिमम एज हो जाती है पच्चीस साल। और O B C S T की बात करें तो उनके लिए 18 से 27 साल एज हो जाती है, पाँच साल की छूट को शामिल करते हुए। फीमेल कैंडिडेट की बात कर लें अगर तो जनरल के लिए 18 से 25 साल उनके लिए छूट नहीं। ई डब्ल्यू एस के लिए तीन साल छूट है, उनके लिए मैक्सिमम एज हो जाती है अट्ठाईस साल। O B C S C S T के लिए मैक्सिमम एज हो जाती है तीस साल, पाँच साल की छूट को शामिल करने पर। अब बात करते हैं एक्स सर्विसमैन के बारे में। एक्स सर्विसमैन जैसे आर्मी फौज में लोग रहते हैं तो वो लोग भी फॉर्म भरते हैं, उनको, उनको तीन साल की छूट मिलेगी। अगर आप होम गार्ड्स की नौकरी कर रहे हैं तो आपको तीन साल की छूट मिलेगी, ठीक है।
अब आते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जैसा कि मैंने पहले बताया कि जब आप फॉर्म भरे रहते हैं तो जिन कागज़ों की, जिन डॉक्यूमेंट्स की आप इमेज, फ़ोटो जो भी आप लगाए रहते हैं ऑनलाइन फॉर्म भरते समय, वही मूल प्रति आपको ले जाना होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, ठीक है। तो उसके लिए आय जाति निवास की आपकी मूल प्रति चाहिए, हाई स्कूल इंटर की मूल प्रति चाहिए और एफिडेविट की भी ज़रूरत होती है। जैसा कि मतलब जब आप सेलेक्ट हो जाएंगे अगले चरण के लिए तो आपको सूचित किया जाता है। उसमें ऑफिशियल वेबसाइट पर, उत्तर प्रदेश पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट को आपको जानकारी दी जाती है कि क्या-क्या चीज़ें आपको ज़रूरी होंगी। अब आइए बात करते हैं फिजिकल टेस्ट के बारे में। फिजिकल टेस्ट की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए आपकी दौड़ पूरी करनी होती है चार दशमलव आठ किलोमीटर, लगभग पाँच किलोमीटर पच्चीस मिनट में, और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है चौदह मिनट में ढाई किलोमीटर, दो दशमलव चार किलोमीटर। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें, ठीक है दोस्तों, फिजिकल स्टैंडर्ड की बात अगर करें तो यही नापी है। नापी में जनरल कैंडिडेट मेल की बात कर किया जाए तो उनको, उनके लिए जो है general E W S O B C S C, ठीक है, इनके लिए उनके शरीर की लंबाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और एक मिलीमीटर भी कम नहीं होना चाहिए उसमें, अन्यथा आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, मेहनत आपकी बेकार हो जाएगी। तो ये आप इंश्योर कर लें कि आपकी लंबाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर से प्लस है। चेस्ट आपकी सेवेंटी नाइन, उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए, फुलाव के साथ पाँच सेंटीमीटर न्यूनतम फुलाव होना चाहिए, चौरासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए फुलाव के साथ। वेट नहीं इसमें मेजर किया जाता है मेल कैंडिडेट में। एसटी के लिए एस, जो मेल कैंडिडेट हैं एसटी के, उनके लिए लंबाई 160 सेंटीमीटर और 77 सेंटीमीटर उनके सीने की जो मोटाई होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर फुलाव के साथ बयासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए, ठीक, उनके लिए भी मेजर नहीं किया जाएगा वेट। फीमेल कैंडिडेट की अगर बात किया जाए तो general E W S O B C S C के लिए आपकी लंबाई फीमेल कैंडिडेट की एक सौ बावन सेंटीमीटर और न्यूनतम वजन 40 किलोग्राम होना चाहिए। उससे कम अगर वजन हुआ तो उनको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। एसटी की बात कर लें तो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर उनके शरीर की ऊंचाई और वज़न की बात कर लें तो 40 किलोग्राम उनका भी वज़न होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और कुछ अभ्यर्थी हमसे पूछ रहे थे कि सर एज कैसे काउंट की जाएगी। एज की बात कर ले तो जैसे अगर आपकी भर्ती ये निकल रही है 2022 में, तो एज काउंट होने की संभावना अगर 2022 की विज्ञप्ति निकलती है आधार पर तो आपकी एज जो है 2022 जुलाई 1 जुलाई 2022 के आधार पर आ, काउंट की जाएगी। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि ये भर्ती जो 2021 है की है, तो इसमें आपका एक जुलाई 2021 भी काउंट किया जा सकता है। और उसमें विशेष परिस्थिति में ये सरकार की और भर्ती बोर्ड की अनुकंपा के ऊपर निर्भर है कि इसमें जो कोरोना का सीज़न बीता है, इसमें आपके, आपका दो तीन साल का समय लैप्स हुआ है, ठीक है। तो कई अभ्यर्थियों की मांग है कि इसमें छूट मिलनी चाहिए। तो अभी कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है भर्ती बोर्ड के द्वारा, ठीक है। हमने पता किया तो कोई भी स्पष्ट जानकारी नहीं है, क्योंकि अभी अभी आचार संहिता हटी है तो कोई सीन क्लियर नहीं है। इसकी कोई भी अपडेट मिलती है हम आपको तुरंत बताएंगे। फिलहाल आप अपनी तैयारी को पूरी जोर लगा करके आप करते रहिए, ठीक है। आपके लिए अब समय नहीं है और कंपटीशन बिल्कुल हाई होने वाला है, क्योंकि सब जो है अपने आ, अंदर के शेर को जो है बिल्कुल बिठाए हुए हैं, तैयार रखे हुए हैं और बिल्कुल झोंक देंगे, ठीक है। अब आइए अगर अब बात करें मेडिकल टेस्ट के बारे में। मेडिकल टेस्ट के बारे में बात किया जाए तो कई लड़के इसके लिए काफ़ी गंभीर थे, काफ़ी काफ़ी परेशान थे। तो परेशान होने वाली बात इसमें थोड़ी सी होती है, क्योंकि इसमें आपके साथ मेडिकल टेस्ट में कोई कोताही नहीं की जाती है। मेडिकल टेस्ट में आपका नंबर एक पे तो आपको जो है बिल्कुल न्यूड करके चेक किया जाएगा आपके प्राइवेट पार्ट्स। जैसे कुछ लोगों को, लड़कों की लड़कों की बात अगर किया जाए तो फाइलेरिया वगैरह होता है तो आप ठीक करवा लें उसको समय रहते ही। ऐसी स्थिति में आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। आप ऑपरेशन भी करवा सकते हैं उसको ठीक करवाने के लिए, दवा से अगर इलाज नहीं हो पा रहा तो। आपके पास समय कम है और मौसम भी अभी मान लीजिए कुल मिला करके एवरेज में ठंड ठंड ही है, तो आप अगर फाइलेरिया वगैरह का आपके पास समस्या है तो आप इलाज भी करवा सकते हैं। और देखिए बवासीर है तो उसको भी डॉक्टर लोग, डॉक्टर का पैनल होता है, वो बिल्कुल आपको गहनता से जांच करते हैं। ऐसी स्थिति में आपको कोई चांस नहीं है कि आपको कोई रियायत मिलने वाली है। बवासीर है तो उसको भी ठीक करवा लीजिए समय रहते, ठीक। और आपकी विजुअल्स आई साइट को चेक किया जाता है कि आप कितना दूर देख पा रहे हैं, ठीक है। वो वो भी आपका बिल्कुल सिक्स बाई सिक्स जो मेजर में होता है वो होना चाहिए, ठीक। और आ, आपकी रक्त वर्णांधता जो होती है, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस जो कहते हैं, उसको भी चेक किया जाएगा। उसको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, बाज़ार में, में भी मिलता है या आप जो है अस्पताल में जा कर के भी अपना वो मेडिकल टेस्ट आई साइट का करवा सकते हैं कि हम डॉक्टर साहब से कि हम नॉर्मल हैं, हमारी आंखें नॉर्मल है या नहीं है। इसके बाद बात करते हैं दांतों की, दांत की। दांत की बात किया जाए तो हम लोगों का जब वेरिफिकेशन हुआ था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद मेडिकल टेस्ट हुआ था, तो हम लोग दांत वगैरह सब कुछ साफ़ करके गए थे। और आपका हाथ टेढ़ा नहीं होना चाहिए, हाथ जो है जो केहुनी होती है वो सीधा करके लोग देखेंगे। केहुनी अगर सटेगी तो भी समस्या है, केहुनी ज़्यादा नहीं सटना चाहिए। और पैर के घुटने अधिक नहीं सटने चाहिए जब आप सीधे खड़े हो रहे हैं तो। अगर थोड़े बहुत आपके घुटने सट रहे हैं तो आप दौड़ लगा करके बिल्कुल मेंटेन कर सकते हैं, वो आप उसमें गैप बिल्कुल बन जाएगा, ठीक है। और बात किया जाए कि शारीरिक विकलांगता की, अगर आपकी उंगली कटी हुई है, कटने का मतलब बिल्कुल कोई हिस्सा कट के अलग हो गया, आगे से उंगली का हिस्सा कट के अलग हो गया है, ठीक है, आपकी आंखें जो है डिस्टर्ब हैं, ठीक है, कोई भी अंग भंग हुआ है तो ऐसी स्थिति में आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। आप फॉर्म भरने से पहले इसके बारे में सोच लें, इनके जो भी इनके साथ कोई समस्या हो शारीरिक विकलांगता की, ठीक है। तो ये थी जानकारी इन शॉर्ट भर्ती प्रक्रिया के बारे में, यूपी कांस्टेबल की जो भर्ती प्रक्रिया है। और कोई भी क्वेरी है आपके मन में तो आप बिल्कुल हमारे कमेंट्स बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं, अपनी विचार आप व्यक्त कर सकते हैं और आपकी विचार को हम गंभीरता से लेंगे, आपके शंकाओं को दूर करेंगे, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।